Hello everyone, this is Kajal Sharma. स्वागत है आप सभी का kajalsharmaclasses YouTube channel में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सोशल स्टडीज़ का Lesson Plan, जिसका टॉपिक रहेगा कृषि। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन डालनी होती है, जैसे प्यूपिल टीचर का क्या नेम है, सब्जेक्ट क्या है आपका, टॉपिक क्या है, duration of lesson and class कौन सी है जिसके लिए आप Lesson Plan प्रिपेयर कर रहे हो। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हेडिंग रहेगी सामान्य उद्देश्य। विद्यार्थियों के सामाजिक अध्ययन के विषय में रुचि उत्पन्न करना, विद्यार्थियों के सामान्य ज्ञान में वृद्धि करना, विद्यार्थियों में तर्क शक्ति तथा कल्पना शक्ति का विकास करना, विद्यार्थियों में कृषि के महत्व के बारे में जागरूकता उत्पन्न करना। फिर आता है व्यवहारगत उद्देश्य। फर्स्ट पॉइंट है, विद्यार्थी कृषि के बारे में जान पाएंगे, विद्यार्थी कृषि के महत्व को समझ पाएंगे, विद्यार्थी कृषि की जानकारी का अपने दैनिक जीवन में भी प्रयोग कर सकेंगे। नेक्स्ट आता है शिक्षण सहायक सामग्री, यानी कि जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल होता है, आपको क्लासरूम में टीचिंग करते टाइम किन किन एड्स की, किन किन टूल्स की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे चॉक बोर्ड, चौक, झाड़न जिसको डस्टर कहते हैं, और संकेतक यानी कि पॉइंटर, इन सब की आपको रिक्वायरमेंट होती है। फिर आता है अनुदेशात्मक सामग्री, जैसे कृषि से संबंधित चार्ट। नेक्स्ट है पूर्व ज्ञान का अनुमान, यानी कि छात्राध्यापिका यह अनुमान लगाती है कि विद्यार्थी कृषि के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, यानी उनको बेसिक नॉलेज है कृषि के बारे में। फिर आता है पूर्व ज्ञान परीक्षण। छात्रों को कितनी प्रीवियस नॉलेज है ये जानने के लिए कुछ प्रश्न करती हैं छात्राध्यापिका, जैसे हमें अनाज कहाँ से प्राप्त होता है, अनाज को कहाँ से और कौन उगाता है, किसान खेती में अनाज उगाने के लिए क्या-क्या प्रयोग करता है, इस तरह के कुछ प्रश्न करती हैं छात्राध्यापिका। प्रश्न करने के बाद छात्राध्यापिका क्या करेंगी, है उपविषय की घोषणा, यानी कि अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक। छात्राध्यापिका यह घोषणा करती हैं कि बच्चों आज हम कृषि के विषय में अध्ययन करेंगे। फिर आता है प्रस्तुतिकरण, यानी कि प्रेजेंटेशन। जब प्रेजेंटेशन स्टार्ट की जाती है तो हमें चार कॉलम बनाने होते हैं, जैसे पहला कॉलम रहता है शिक्षण बिंदु का, छात्राध्यापिका क्रियाओं का, विद्यार्थी क्रियाओं का, और लास्ट रहता है चॉकबोर्ड क्रियाओं का, यानी कि चॉकबोर्ड एक्टिविटी का। पहला शिक्षण बिंदु है कृषि। यहाँ पर जो छात्राध्यापिका है वो बच्चों को इंट्रोडक्शन देती हैं कृषि क्या होती है। तो कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। फसलों, फलों, सब्जियों, फूलों को उगाना तथा पशुपालन इसमें शामिल है। भारत की दो तिहाई जनसंख्या कृषि पर आधारित है, जिसमें भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं, जैसे गेहूं, चावल, दलहन आदि। तो इस तरह का इंट्रोडक्शन देने के बाद छात्राध्यापिका आगे फॉरवर्ड होती हैं।
शिक्षण बिंदु है कृषि। यहाँ पर छात्राध्यापिका एग्ज़ाम्पल देती है, इंट्रोडक्शन देती है कि कृषि कहते किसे हैं। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जिसमें फ़सलों, फूलों, सब्जियों तथा पशुपालन इसमें शामिल होता है और भारत की दो तिहाई जनसंख्या कृषि पर आश्रित है। यहाँ पर एग्ज़ाम्पल भी देते हैं जैसे गेहूँ, चावल, दलहन, इन सभी की कृषि की जाती है। विद्यार्थी क्रियाओं में विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनते हैं और चौकबोर्ड कार्य में आप एग्ज़ाम्पल को या फिर जो मेन पॉइंट्स है उनको चौकबोर्ड एक्टिविटी में डाल सकते हो। फिर आता है आदिम निर्वाह कृषि। अगला शिक्षण बिंदु है, यहाँ छात्राध्यापिका बताती हैं कि आदिम निर्वाह कृषि किसे कहते हैं। इसमें स्थानांतरित कृषि तथा चलवासी पशुचारण शामिल है। यहाँ पर छात्राध्यापिका बच्चों से पूछती है कि चलवासी पशुचारण किसे कहते हैं। विद्यार्थी उत्तर दे भी सकते हैं और हो सकता है कुछ विद्यार्थी मौन भी रहे। और यहाँ पर आपने हेडिंग को बोर्ड पर लिख दिया। फिर आता है स्थानांतरित कृषि। इस प्रकार की कृषि में वृक्षों को काटकर तथा जलाकर भूखंड को साफ़ किया जाता है और राख को मृदा में मिला दिया जाता है, जिसको स्थानांतरित कृषि कहा जाता है। और स्थानांतरित कृषि में कौन कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं, जैसे मक्का, आलू, रतालू आदि। विद्यार्थी यहाँ ध्यानपूर्वक सुनेंगे और चौकबोर्ड एक्टिविटी में आप एग्जाम्पल्स को और हेडिंग को लिख दोगे। फिर आता है चलवासी पशुचारण किसे कहा जाता है। छात्राध्यापिका यहाँ पर एक्सप्लेन करती हैं कि इस प्रकार की कृषि में पशुचारक अपने पशुओं के साथ चारे तथा पानी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते हैं। विद्यार्थी यहाँ ध्यानपूर्वक समझ रहे हैं जो भी छात्राध्यापिका उनको बता रही है और यहाँ एग्जाम्पल्स को बोर्ड पर लिखा है। शिक्षण बिंदु है वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि में फ़सल उत्पादन तथा पशुपालन हेतु विक्रय किया जाता है, उसे वाणिज्यिक कृषि या फिर वाणिज्यिक फ़सलें कहा जाता है। यानी कि जो वाणिज्यिक कृषि है वहाँ पर जो है एक तरह से आप बोल सकते हो बिज़नेस करने के लिए फ़सलें उगाई जाती हैं, जिसे वाणिज्यिक कृषि कहा जाता है। वाणिज्यिक कृषि में फ़सल को बड़े पैमाने पर उगाया जाता है, यानी कि एक बिग स्केल पर जो है उस कृषि को किया जाता है। फिर आता है मोटा अनाज की कृषि। इस प्रकार की कृषि मार्च, जून, जुलाई के माह में की जाती है। इस प्रकार की कृषि में ज्वार, बाजरा जैसी फ़सलें शामिल हैं, जो जानवरों के चारों के लिए इस्तेमाल की जाती है। यहाँ पर छात्राध्यापिका ने मोटा अनाज की कृषि के बारे में बताया। छात्र छात्राएँ ध्यानपूर्वक सुनते हैं और जो यहाँ पर छात्राध्यापिका चार्ट दिखाती है उसको ध्यान से देखते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल्स को या फिर हम बोले तो मेन पॉइंट्स को चौकबोर्ड कार्य में आपने मेंशन किया।
फिर आता है रोपण कृषि किसे कहते हैं। इस प्रकार की कृषि में वृहद पैमाने पर श्रम व पूंजी की आवश्यकता होती है, यानी कि बड़े लेवल पर पैसे की और मेहनत की, यानी कि श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। इस प्रकार की कृषि की को रोपण कृषि कहा जाता है। नेक्स्ट आता है रोपण कृषि। इस प्रकार की कृषि में वृहद पैमाने पर श्रम व पूंजी की आवश्यकता होती है, यानी कि बड़े स्केल पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है रोपण कृषि में, और इस प्रकार की कृषि को ही रोपण कृषि कहा जाता है। लास्ट में हो नेक्स्ट यहाँ पर जो है प्रेजेंटेशन वो समाप्त हो जाती है, खत्म हो जाती है। फिर आता है पुनरावृत्ति, यानी कि छात्रों ने कितना सीखा है, कितना उनको समझ आया है, ये जानने के लिए छात्राध्यापिका कुछ प्रश्न करती हैं, जैसे कृषि किसे कहते हैं, निर्वाह कृषि किसे कहते हैं और वाणिज्यिक कृषि में कौन-कौन सी फसलें शामिल होती हैं। इस तरह के कुछ प्रश्न करती हैं छात्राध्यापिका। फिर आप विद्यार्थियों को गृह कार्य देते हो जो भी टॉपिक से रिलेटेड हो, रेलिवेंट हो, एंड लास्ट में निरीक्षक हस्ताक्षर व टिप्पणी और दिनांक। सो, वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो like share and subscribe. Thanks for watching.